दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का RealQuickAnalysis chanel पर। चलिए अब जल्दी से देखते हैं हम अपने आज के रोचक RealQuickAnalysis को।
हमारी आज की वीडियो के स्पॉन्सर हैं पीयूष कामदार जी फ्रॉम बोरीवली ईस्ट मुंबई। हमें सपोर्ट करने के लिए आपको धन्यवाद। दोस्तों, शायद आपको energy and power electronics product बनाने वाली जापानी कंपनी फ्यूजी इलेक्ट्रिक के बारे में पहले से पता हो। यदि नहीं पता तो कोई बात नहीं। यह कंपनी साल 2009 से भारत में काम कर रही है और single phase UPS, solar inverters, AC low voltage drive जैसे इसके प्रमुख प्रोडक्ट्स हैं। पिछले साल तक यह कंपनी भारत में 660 करोड़ का व्यापार करती थी, लेकिन उसने अगले पाँच सालों में अपने भारतीय व्यापार को डबल से भी अधिक करने का निर्णय लिया और इस बारे में अपनी योजना को पिछले साल नवंबर महीने में सार्वजनिक कर दिया। इससे पहले कि फ्यूजी इलेक्ट्रिक की योजना साकार रूप लेना चालू कर पाती, इसी साल कोरोना वायरस ने 100 सालों में एक बार आने वाली आपदा के रूप में दुनिया भर में प्रसार कर लिया। हम सभी भूले नहीं हैं, उस समय ऐसा माहौल बन गया था मानो कि दुनिया का अंत होने वाला है। तब भी आप में से ज्यादातर दर्शकों को विश्वास था कि यह एक टेम्परेरी डार्क फेज है, लेकिन भारत का फ्यूचर परमानेंटली ब्राइट है और यही मानना था जापानी कंपनी फ्यूजी इलेक्ट्रिक का। इस प्रकार चलो एक बात तो तय हो जाती है कि आपदा में अवसर देखने में न सिर्फ अडानी अंबानी बल्कि जापानी कंपनियां भी पीछे नहीं हैं। जी हाँ दोस्तों, बिजनेस लाइन की रिपोर्ट के अनुसार कोरोना सेटबैक के बावजूद फ्यूजी इलेक्ट्रिक ने अपने मेक इन इंडिया प्लान का इम्प्लीमेंटेशन जोरों से जारी रखा है। यह न केवल पुणे और चेन्नई में अपने मैन्युफैक्चरिंग प्लांट का विस्तार कर रही है, बल्कि 200 नए रोजगार के अवसर भी दे रही है। उदाहरण के लिए जिन डाटा सेंटर यूपीएस का यह कंपनी अभी तक भारत के बाहर प्रोडक्शन किया करती थी, उनका उत्पादन अब पुणे में चालू हो गया है। देख लीजिए जनाब, हमें कब से इसी बात का इंतजार था कि भारत के बाजार में इंपोर्टेड माल बेचने वाली कंपनियां अब उन्हीं प्रोडक्ट्स को भारत में बनाने लगी हैं। और तो और फ्यूजी इलेक्ट्रिक भारत में ही designed and developed solar inverter का भी उत्पादन चालू करने जा रही है, जिसे Middle East जैसे इलाकों में एक्सपोर्ट भी किया जाएगा। कहने का मतलब यह है कि नवंबर महीने में फ्यूजी इलेक्ट्रिक ने भारत को Africa और Middle East के लिए एक्सपोर्ट हब बनाने की जो योजना बनाई थी, सोलर इन्वर्टर प्रोडक्ट सिद्ध कर रहा है कि वह कागजी योजना जमीन पर उतर आई है। जहां तक क्वालिटी और टेक्नोलॉजी का सवाल है, जापानी कंपनियों के बारे में बात करना ऐसा है मानो कि हम सूरज को दिया दिखा रहे हों। लेकिन इन्वेस्टमेंट की फील्ड में कहा जाता है कि जापानी कंपनियां निवेश करने में समय जरूर लेती हैं, लेकिन एक बार जब वह पैसा लगा देती हैं तो मैदान में सबसे लंबे समय तक टिकती भी वही है।
इसलिए हमें फ्यूजी इलेक्ट्रिक के make in India for the world plan पर शक करने का कोई कारण तो समझ नहीं आ रहा है। वैसे कई बार हमारे कुछ दर्शक कमेंट करते हैं कि हम ये पॉजिटिव डेवलपमेंट ही क्यों कवर कर रहे हैं, तो इसके जवाब में हम एक छोटा सा सवाल आपसे पूछना चाहते हैं। क्या आप हम सभी यह नहीं चाहते हैं कि विदेशी कंपनियां भारत में रिसर्च एंड डेवलपमेंट करके वर्ल्ड क्लास प्रोडक्ट को प्रोड्यूस करें, ताकि न केवल भारत अपनी बल्कि पूरी दुनिया की डिमांड को पूरा कर सके? वैसे परेशानी यह है कि हम सभी चाहते यही हैं, लेकिन जब कोई कंपनी ऐसा करने लगती है तो ऐसे पॉजिटिव डेवलपमेंट को बड़े पैमाने पर कवर करना और इसके बारे में सुनना तक कोई नहीं चाहता है। हाँ, यदि यही खबर यह होती कि फ्यूजी इलेक्ट्रिक मोदी सरकार से तंग आकर भारत छोड़कर चीन जा रही है, तो जरा आप कल्पना कीजिए कि मीडिया में अभी तक ब्रेकिंग न्यूज का भूकंप आ गया होता। हाँ, यदि फिर भी आप में से कुछ लोगों को इस अच्छी खबर को देखकर बड़ा बुरा लग रहा हो तो आप रात नौ बजे लेफ्ट लिबरल प्राइम टाइम की बुरी खबरों को देखकर खुश हो सकते हैं। अंत में स्पॉन्सरशिप के लिए बोरीवली ईस्ट मुंबई के पीयूष कामदार जी को धन्यवाद देते हुए हम यह वीडियो समाप्त करते हैं।
सो फ्रेंड, जैसा कि आप सभी लोगों ने देखा, ये था हमारा आज का एनालिसिस। आई होप आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो। अगर पसंद है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, साथ ही अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ आगे शेयर भी कीजिए। ऐसे ही और नए इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए, एनालिसिस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। लास्ट में इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत अधिक धन्यवाद।